मध्यकाल का मतलब क्या है, इसको लेकर के आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की एक बहुत अच्छी किताब है, मध्यकालीन बोध का स्वरूप। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की किताब है ये। और इस मध्यकालीन बोध का स्वरूप में वो एक खास टर्म का इस्तेमाल करते हैं और वो टर्म है स्तब्ध मनोवृत्ति। यानी कि जिस समय हमारा मन इमीडिएटली कुछ रिएक्ट ना कर पाए, पूरी की पूरी इंडियन कॉन्शियसनेस उस मिडिएवल एज के अंदर ऐसा लगता है, अगर हम काव्य की परंपरा को देखें, अगर हम पोइट्री के ट्रेडिशंस को देखें, तो कुछ नया नहीं हो रहा था। जो पूरी की पूरी संस्कृत क्लासिकल ट्रेडिशन थी, पाली प्राकृत ट्रेडिशंस थी, उनमें कुछ बहुत नए किस्म की रचनाएं सामने नहीं आ पा रही थी। कुछ लोग उसको मजाक में या यूं कहें कि एक इनडायरेक्ट तरीके से टीका टीकावृत्ति भी कह देते हैं कि बस जो किया हुआ था उसी के एक्सप्लेनेशंस हो रहे थे, उसी को दोबारा दोबारा एक्सप्लेन किया जा रहा था, कुछ नया क्रिएटिव नहीं हो रहा था। तो आचार्य हजारी प्रसाद जी ने इसके लिए एक बड़े खास शब्द का इस्तेमाल किया है, स्तब्ध मनोवृत्ति थी, यानी हम कुछ कुछ रिएक्ट नहीं कर पा रहे थे। और हमारे जो इंडिया का जो वेस्ट जो इलाका है, उस वेस्ट इलाके से हम जानते हैं कि आक्रमण हो रहे थे लगातार, और उन आक्रमणों के फलस्वरूप एक खास तरह की टेंशन क्रिएट हो गई थी, खासतौर पर नॉर्थ इंडिया के इलाके के अंदर। तो उसको आध्यात्मिक परंपरा ने किस ढंग से हम ये कहें कि रेस्पॉन्ड किया, उसमें एक बड़ा स्थान भारत की संत परंपरा का है। अब इस बात को भी हम समझें कि ये जो पूरी की पूरी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है, सिर्फ मिडिएवल एजेस तक नहीं जाती। अब सवाल ये है कि भारत के संत जो बात कह रहे थे, कबीर जी, नानक जी या नामदेव जी या दूसरे तमाम संत हैं, दादू जी, ये सारी की सारी बातें क्या इमीडिएटली मिडिएवल एज में पैदा हो गई, या कुछ ऐसा है कि इनके रूट्स थोड़ा और पीछे हैं? तो उसमें हमें बात ध्यान रखनी चाहिए कि जब भारत से बौद्ध धर्म धीरे धीरे ड्विंडल आउट हो रहा था, जब धीरे धीरे यहां से हम ये कहें कि उसकी पोजीशन वीक हो रही थी, तो उसकी पोजीशन न्यूमेरिकली तो वीक हो रही थी, लेकिन आइडिया के फॉर्म में, आइडियोलॉजिकली अगर हम कहें तो लगातार उसका एक इंपैक्ट, उसका एक इफेक्ट भारत के अंदर बना हुआ था। हम जानते हैं कि बौद्ध धर्म के ब्रॉड क्लासिफिकेशंस जो हम करते हैं टेक्निकली वो करते हैं हीनयान और महायान, और उस फिर, फिर उस महायान के अंदर से ही एक वज्रयान का एक सेक्शन निकला, और उस वज्रयान के भीतर से ही साधकों का एक खास वर्ग पैदा हुआ जिसको ब्रॉडली हम लोगों ने सहजयान कहा। अब ये जो सहज शब्द है, इस सहज शब्द को लेकर के बहुत वास्ट लिटरेचर मौजूद है। संतों की सहज साधना, हजारी प्रसाद जी ने भी काम किया। हमारे यहाँ के डॉक्टर राजदेव सिंह जी होते थे, उन्होंने हरियाणा में कुछ समय तक पढ़ाया, उन्होंने भी किताब लिखी है संतों की सहज साधना। इस सहज का मतलब को लेकर के एक बहुत लंबी डिबेट चली है कि सहज का मतलब क्या है। शॉर्ट में कहें तो जो एक बड़े जो बौद्ध दार्शनिक ने सहजयान की परंपरा में कहा है, जब हमारे चित्त में, मेरे पूरे साइकोलॉजिकल सेटअप में क्षोभ पैदा ना हो, चित्त मेरा विक्षुब्ध ना हो, यानी कि उसके अंदर कोई बहुत डिस्टर्बेंसेस पैदा ना हो, उसकी एक स्टेट ऑफ नॉर्मेल्सी बनी रहे, उसे हम कहते हैं सहज स्थिति। तो हम देख सकते हैं कि इस सहज स्थिति की पूरी कॉनोटेशंस में आपको जो बौद्ध दर्शन का जो मध्यस्थता का जो एक एलिमेंट है वो बड़ी एक की फीचर के रूप में मिलता है। जैसे कि भगवान बुद्ध भी कहते रहे कि मध्यम मार्ग कहते रहे अपनी बात को कि हमें एक्सट्रीम्स पर नहीं जाना है। तो हम देख सकते हैं कि सहज, इस सहज शब्द के कॉनोटेशंस के अंदर भी वही देखने को मिलता है। इस बात का जिक्र मैंने इसलिए किया क्योंकि भारत में खास तौर पर 10वीं 11वीं 12वीं शताब्दी के आते आते तक बहुत सारी अजीबोगरीब तांत्रिक प्रैक्टिसेस चलने लगी। और अगर हम फिजिकल एक्सरसाइजेस की फॉर्म में भी बात करें तो योग मार्ग के अंदर भी बहुत डिफिकल्ट किस्म की जो बॉडी पॉस्चर्स हैं उनका उन, उनको डिवाइस कर लिया गया। वो नाथ पंथ के अंदर भी चले और वो योग मार्गियों के अंदर भी चले। इन सबसे अलग भारत की संत परंपरा ने, भक्त परंपरा ने कुछ ऐसा सोचा कि क्या अध्यात्म तत्व को बिना इन एक्सट्रीम फॉर्म्स के नहीं कहा जा सकता? क्या भारत के अध्यात्म को कुछ इस तरह से नहीं कहा जा सकता कि उसमें कोई खास तरह की एक्सट्रीमिटी ना बने? वो पूरा प्रभाव उस सहज शब्द का, उस सहज यान का हमें भारत की संत परंपरा के अंदर देखने को मिलता है। हालांकि उपनिषदों के अंदर भी अगर हम कहें तो एक और बात इसके अंदर ध्यान लेने, ध्यान देने लायक है, वो ये है कि अपार्ट फ्रॉम तांत्रिक practices, apart from extreme physical exercises, हम कभी-कभी ऐसा सोचते हैं कि बहुत ज़्यादा इंटेलेक्चुअल एक्सरसाइज करने से भी उस परमात्मा तत्व की उपलब्धि की जा सकती है। तो उसको लेकर के उपनिषदों में एक बहुत एक, एक सुंदर लाइन आती है, नायमात्मा प्रवचने न लभ्यो न मेधया न बहुना श्रुतेन। नायमात्मा प्रवचने न लभ्यो, ये प्रवचनों से नहीं पाई जा सकती आत्मा, डिस्कोर्सेस से नहीं पाई जा सकती, न मेधया बहुत इंटेलिजेंस से भी नहीं पा सकती, तो फिर कैसे पाई जा सकती है?
ये आत्मा खुद जिसका वर्ण करता है, यानी कि वो परमात्मा तत्व खुद चूज करता है किसी व्यक्ति को कि मैंने इसमें उतरना है, उसी को प्राप्त होती है। और, और वो किसमें उतरेगा? वो उस व्यक्ति में उतरेगा जो सहज रहेगा। वही मुझे लगता है, मेरी पर्सनल अपनी एजम्पशन है, और मैं इस मामले में हजारी प्रसाद जी के साथ और डॉक्टर राजदेव जी के साथ एग्री करता हूं कि वही सहज धारा संतों के अंदर हमें देखने को मिलती है।